नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं clavam bid dry syrup के बारे में। दोस्तों, जैसे कि ये एक प्रकार पेडियाट्रिक एंटीबायोटिक सिरप है, इसके प्रयोग बच्चों में बैक्टीरियल से होने वाले इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए यूज़ किए जाते हैं। आइए अधिक विस्तार से जानते हैं कौन इसे मैन्युफैक्चरिंग करता है, कौन सा मॉलिक्यूल इस clavam bid dry syrup में प्रयोग किए गए हैं। यदि आप अपने बच्चों को इस clavam bid dry syrup को देते हैं, क्या आपके बच्चों को बेनिफिट्स देखने को मिल सकती है, क्या इस सिरप के साइड इफेक्ट्स है, संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के अंदर आपको देने वाले हैं। दोस्तों, मेरा नाम है Swaraj और आप लोग देख रहे हैं medicine with Swaraj YouTube channel. आज की इस वीडियो में clavam bid dry syrup के संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। दोस्तों, अगर इस clavam bid dry syrup में प्रयोग किए गए इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात कर तो फ्रेंड्स, इस ड्राई सिरप में दो दवाइयों का कॉम्पोजिशन प्रयोग किए गए हैं। पहला Amoxycillin 200 mg and दूसरा क्लावुलानिक एसिड 28.5 mg पर 5 ml में प्रयोग किए गए हैं। दोस्तों, इस clavam bid dry syrup को जैसे कि है एल्केम लेबोरेटरीज लिमिटेड कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चरिंग किए जाते हैं। अगर इसके मार्केट प्राइस के बारे में बात कर तो फ्रेंड्स, 30 ml की बॉटल पैकिंग में आपको देखने को मिल जाएंगे, जिसका M R P sixty seven rupees eighty one पैसा है। और फ्रेंड्स, इसका जो एम आर पी है वो समय के साथ कम ज़्यादा होते रहते हैं। अभी हम जान लेते हैं इसके Uses के बारे में, कौन कौन सा कंडीशन में आप अपने बच्चों को इस clavam bid dry syrup को दे पाएंगे। दोस्तों, जैसे कि ये एक प्रकार एंटीबायोटिक पेडियाट्रिक सिरप है, इसके प्रयोग बच्चों में बैक्टीरियल से होने वाले इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए यूज किए जाते हैं, जैसे बुखार, pneumonia, UTI, urinary tract infection, बच्चों में पेशाब करते वक्त जलन या फिर दर्द होना, लंग्स इन्फेक्शन, स्किन में किसी भी प्रकार घाव को सुखाने के लिए भी इसके यूज किए जाते हैं। इसके अलावा भी जैसे टॉन्सिलाइटिस, बच्चों के गले में सूजन या फिर दर्द होना, आई एंड एयर इन्फेक्शन। दोस्तों, बैक्टीरियल से किसी भी प्रकार इन्फेक्शन में आप अपने बच्चों को इस clavam bid dry syrup को दे पाएंगे। अगर इसके डोसेज के बारे में बात कर तो फ्रेंड्स, जैसे कि बच्चों के वजन और एज के ऊपर इसके डोसेज निर्भर करते हैं, फिर भी एक साल से लेकर तीन साल के बच्चों को ढाई एम एल सुबह तथा ढाई एम एल शाम दिन में दो बार दिया जाता है। यदि आपके बच्चों के उम्र तीन साल से लेकर पाँच साल तक है, पाँच एम एल सुबह तथा पाँच एम एल शाम दिन में दो बार दे पाएंगे। अगर इसके साइड इफेक्ट के बारे में बात कर तो फ्रेंड्स, जैसे उल्टी, मितली, दस्त, स्किन में रैशेस या फिर खुजली होना, ये इसके कुछ कॉमन साइड इफेक्ट है। यदि आपके बच्चों को इस clavam bid dry syrup को देने का बाद इनमें से किसी भी प्रकार साइड इफेक्ट देखने को मिलती है, इस clavam bid dry syrup को आप आपके बच्चों को देना तुरंत बंद कर दे और आपके नज़दीक किसी डॉक्टर से कंसल्ट करें। अभी हम जान लेते हैं प्रिकॉशन के बारे में, कौन कौन सा बातों को ध्यान में रखते हुए आपके बच्चों को इस clavam bid dry syrup को देना है। दोस्तों, जैसे कि ये एक प्रकार शेड्यूल एच एच प्रिस्क्रिप्शन ड्रग है, इस clavam bid dry syrup को देने से पहले आप अपने डॉक्टर से एक बार कंसल्ट जरूर करें। खुद से आप अपने बच्चों को इस clavam bid dry syrup को उपयोग ना करें। यदि आप आपके बच्चों को पहले से कोई अन्य एंटीबायोटिक दे रहे हैं, इन कंडीशनों में भी आप दोस्तों आपके बच्चों को clavam bid dry syrup को प्रयोग ना करें। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको clavam bid dry syrup के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। आपके साथ मिलते हैं नेक्स्ट में और एक न्यू मेडिसिन से रिलेटेड वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.